जय हिंद। BajrangiStudyPoint में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि USA और अमेरिका में अंतर क्या है। क्या अमेरिका अलग है और USA अलग है, और जो नॉर्मल या आम बोलचाल भाषा में हम लोग जिसे अमेरिका बोलते हैं वह क्या है, और जो इस समय विश्व की सुपर पावर बना बैठा है वो कौन सा अमेरिका है, वो अमेरिका है कि USA है। तो इसकी हम लोग इसमें चर्चा करने वाले हैं, यानी इनमें क्या अंतर है, इस अंतर को हम लोग समझने वाले हैं और इसे बिल्कुल आसान भाषा में हम लोग समझेंगे। और ये भी जानेंगे कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में क्या अंतर है, यानी जितने अमेरिका टर्म से जुड़े भी शब्द हैं उन सबको हम लोग इसमें क्लियर करने वाले हैं। तो अगर आपको भी USA और अमेरिका में अंतर ना पता हो तो हमारे वीडियो को देख लें, अंत तक आपको अंतर पता चल जाएगा। क्योंकि ये लोगों को बड़ी कंफ्यूजन रहती है कि USA और अमेरिका है क्या, और जो सुपर पावर बन रहा वो कौन सा अमेरिका है, USA है या अमेरिका है या नॉर्थ अमेरिका है, यानी है क्या। तो सबसे पहले हम लोग अंतर समझेंगे, तब हम लोग खुद ही बता देंगे कि कौन सा सुपर पावर है और कौन सा क्या है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो हमारे पैनल, चैनल पर पहली बार आया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ की जानकारी आप सब तक मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। देखिए, दुनिया में सात कॉन्टिनेंट्स हैं, यानी सात महाद्वीप हैं पूरे विश्व में, जिनमें सबसे बड़ा है एशिया, दूसरा सबसे बड़ा है अफ्रीका, तीसरा है नॉर्थ अमेरिका, चौथा है साउथ अमेरिका, पांचवा है अंटार्कटिका, छठा है यूरोप और सातवां है ओशनिया। यानी इस तरह हमारे पास सात महाद्वीप हो जाते हैं। और इन्हीं सात महाद्वीपों में दो महाद्वीप हैं, एक तो नॉर्थ अमेरिका जिसे उत्तरी अमेरिका बोला जाता है, एक साउथ अमेरिका जिसे दक्षिणी अमेरिका बोला जाता है। यानी नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका तो कॉन्टिनेंट हो गए हमारे पास, यानी ये दोनों तो हमारे महाद्वीप हैं। तो सबसे पहला डिफरेंस ये पता चला कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका ये कॉन्टिनेंट यानी महाद्वीप हैं, ये अंतर है पहला। ये देखिए, ये है नॉर्थ अमेरिका ऊपर और ये नीचे है साउथ अमेरिका। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये इक्वेटर जो लाइन जा रही है इसके ऊपर होता है नॉर्थ और इसके नीचे होता है साउथ, इसीलिए ये वाला नॉर्थ अमेरिका है, ये नॉर्थ अमेरिका है और ये वाला साउथ अमेरिका है। और ये अब हमारे पास नॉर्थ अमेरिका का मैप आ गया। तो ये नॉर्थ अमेरिका का मैप है, इसमें टोटल तेईस कंट्रीज़ हैं, यानी नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में टोटल तेईस देश हैं, तेईस देश हैं यहाँ पर। और इन तेईस देशों में से एक देश है USA, जिसे हम लोग आम बोलचाल भाषा में अमेरिका बोलते हैं। USA को ही हम, हम लोग आम बोलचाल भाषा में अमेरिका बोलते हैं। तो हमने देखा कि नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप में तेईस देश हैं और उन तेईस देशों में से एक देश है USA, जिसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बोला जाता है, या आम बोलचाल भाषा में ही इसे अमेरिका बोला जाता है। और यही वह देश है जो इस समय दुनिया की सुपर पावर बना बैठा हुआ है, यानी जो सुपर पावर बना बैठा हुआ वह एक देश है, United States of America, USA बोलते हैं इसे। और इसकी राजधानी है वॉशिंगटन डीसी में।
ये देखिए, ये है USA यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका देश है ये, और इस देश में 50 राज्य हैं। जैसे हमारे इंडिया में 28 राज्य हैं इस समय, उसी तरह यहाँ पर 50 राज्य हैं, जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट राज्य हैं, जैसे कैलिफोर्निया हो गया, वॉशिंगटन हो गया, और इधर न्यूयॉर्क हो गया, और ये वॉशिंगटन डीसी तो इसकी कैपिटल है ही। तो इस तरह USA में 50 राज्य हैं और राजधानी इसकी है वॉशिंगटन डीसी में। और ये जो USA है ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है, दुनिया का थर्ड सबसे बड़ा देश है, थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है। उससे पहले कौन सा है? सबसे बड़ा है रशिया और दूसरा है कनाडा। कनाडा जो कि इसी नॉर्थ अमेरिका में ये आपको ऊपर दिख रहा है। तो रशिया के बाद कनाडा और कनाडा के बाद है USA, यानी USA दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश भी है। और जो सुपर पावर कहा जाता है वो इसी USA United States of America को बोला जाता है, जिसे ही आम बोलचाल भाषा में हम लोग अमेरिका प्रोनाउंशिएट कर देते हैं, यानी जो लोकल में अमेरिका बोला जाता है वही USA कहलाता है। जो बाइडेन हैं वो USA के राष्ट्रपति हैं और जो ये फ्लैग है ये USA का फ्लैग है, क्योंकि फ्लैग हमेशा किसी न किसी देश का ही होता है और राष्ट्रपति या प्राइम मिनिस्टर भी किसी न किसी देश का होता है। और चूंकि USA एक देश है इसीलिए यहाँ पर 50 राज्य भी हैं, यहाँ का अपना फ्लैग भी है, यहाँ के राष्ट्रपति भी हैं और यहाँ का अपना करेंसी भी है जिसे डॉलर बोला जाता है। और दुनिया में जो सबसे ज़्यादा ट्रेड में यूज किया जाता है वो डॉलर ही होता है, यानी जिसके पास जितना ज़्यादा डॉलर होगा वो उतना ही ज़्यादा मजबूत माना जाएगा, क्योंकि इस समय डॉलर ही सबसे वैल्यू वाली मुद्रा है। क्योंकि जो भी ट्रेडिंग होती है किसी एक दूसरे से दूसरे देश के बीच में वो हमेशा डॉलर में की जाती है, तो जिसके पास जितना डॉलर होगा वो उतना ही ज़्यादा मजबूत होगा। तो चूंकि USA में इसकी खुद की करेंसी ही डॉलर है तो इसीलिए ये सबसे ज़्यादा मजबूत देश है और इसीलिए ये सुपर पावर इसे माना जाता है, क्योंकि भाई जिसके पास सबसे ज़्यादा पैसा होगा उसे ही तो लोग बड़ा समझेंगे, इसीलिए अमेरिका या USA सबसे बड़ा माना जाता है और इसीलिए सभी देश अमेरिका की ही सभी कही हुई बातों को मानते भी हैं। अच्छा, और आपने एक और टर्म सुना होगा, सेंट्रल अमेरिका किसे बोलते हैं, तो सेंट्रल अमेरिका भी आप यहाँ पर देख लीजिए। देखिए ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है और इसके बीच की जो ये कंट्रीज़ हैं इन्हें सेंट्रल अमेरिका बोला जाता है और इन्हीं में वेस्ट इंडीज़ भी आता है। वेस्ट इंडीज़, वेस्ट इंडीज़ कोई एक देश नहीं है, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को मिला के कलेक्टिवली बोला जाता है वेस्ट इंडीज़। और सेंट्रल अमेरिका क्या है, तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच के जो छोटू छोटू देश हैं या आइलैंड कंट्रीज़ हैं इन्हें ही सेंट्रल अमेरिका में रखा जाता है। अब आप कहेंगे इसमें कौन कौन से देश हैं, तो इसमें जैसे क्यूबा हो गया, और यहाँ पर एक देश है बहामास, ये हो गया, और यहाँ पर ये पनामा हो गया। यानी कुछ ऐसे देश हैं जो सेंट्रल अमेरिका में आते हैं और वेस्ट इंडीज़ भी सेंट्रल अमेरिका के अंतर्गत ही आता है। तो अब मुझे लगता है आपको USA और अमेरिका पता चल गया होगा। देखिए USA और अमेरिका एक ही बोला जाता है, क्योंकि USA को पूरा नाम है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इसीलिए इसको पूरा USA ना बोल के इसे सिर्फ अमेरिका बोला जाता है। और नॉर्थ अमेरिका क्या है, तो नॉर्थ अमेरिका एक कॉन्टिनेंट है जिसमें तेईस देश आते हैं। उसी तरह साउथ अमेरिका भी एक कॉन्टिनेंट है जिसमें बारह देश आते हैं। और एक और टर्म है सेंट्रल अमेरिका। सेंट्रल अमेरिका में नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच की कुछ कंट्रीज़ आती हैं, उसे ही हम लोग सेंट्रल अमेरिका बोलते हैं। तो अब मुझे लगता है आपको USA, America, North America, South America और सेंट्रल अमेरिका में डिफरेंस पता चल गया होगा। और अब आप भी बता सकते हैं कि दुनिया का सुपर पावर कौन सा है या महापावर कौन सा है, अमेरिका है या USA है। तो सुपर पावर जो है वो दोनों हैं, क्योंकि अमेरिका और USA एक ही चीज़ है। और आपसे एक क्वेश्चन ये है कि साउथ अमेरिका जो महाद्वीप है उसमें बारह देश तो हैं, लेकिन उनमें सबसे बड़ा देश कौन सा है, यानी लार्जेस्ट कंट्री साउथ अमेरिका की कौन सी है, ये हमें कमेंट में बताइएगा। देखते हैं आप लोगों को इसका आंसर पता है या नहीं। तो अगर पता है तो साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी जो कंट्री है उसे कमेंट में बताइएगा। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक कर दें, और अगर आपको अंतर समझ आया है तो हमें कमेंट में बताइएगा ये भी कि हाँ सर, मुझे अब America, North America, South America इन सब में अंतर पता चल गया है। और चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ की जानकारी आती है तो आप सब तक तुरंत भेज दी जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।